दोस्तों बोर्ड परिक्षा को लेकर एक बड़ी अपडेट आई है कि अब जो है साल में दो बार होगी बोर्ड परिक्षा है ठीक है चली देख लेते हैं क्या बोला गया है और या पैसला दिल्ली की ओर से लिया गया है सिक्षा मंत्राले की ओर से ठीक है देखिए नए दिल्ली प्रिट सिक्षा मंत्राले ने इसकुली सिक्षा का नया राष्ट ये पाटिकरम धाचा तयार कर लिया है ठीक है इसके ताथ बोड पर इक्षाएं अब साल में दो बार वंगी छात्र छात्राओं को सर्वस रेष्ट अंग चुन्ने का विकल्प दिया जाएगा इसके साथ ही कच्छा ग्यारवी और बारवी के जो छात्र छात्राएं हैं ठीक है इनको दो भासाओं का इद्यान करना होगा इन में से कम से कम एक भासा जो है भारतिय भासा होनी चाहिए और एक आपका रिजिनल लेंग्वेज हो सकता है ठीक अगला है कि मंत्राले के अधिकारी लोग ने बताया है अफिसर लोग ने कि राइश्ट सिक्षा के निती यानि कि NEP New Education Policy के अनुसार नया पाइटिकरम धाचा तयार है इसके आधार पर 2024 सैक्षनिक सत्र के लिए पाइटिय पुस्तक के तयार की जाएंगी फिर बोला गया है कि इस समय बोड परिक्षा में छात्रों का काफी कुछ दाउं पर लगा होता है ठीक है बोड परिक्षाओं के लिए छात्रों को माहिनों तक कोचिंग की तके बजाए बोड परिक्षा के जरिये छात्रों की दक्षता यानि कि इसकील को डेवलप किया जाएगा ठीक है और समझ का आकलन किया जाएगा पाइटिकरम धांचे के अनुसार छात्रों को अच्छा परदर्शन करने के लिए परियाप्ष समय मिलेगा ठीक है और आउसर मिलेंगे opportunities मिलेंगे इसके खातिर दोस्तों साल में जो है दो बार बोट पर इक्षाएं आविजित की जाएगे बोट इक्जाम साल में दो बार होगी दो बार बोट पर इक्षा देने के बाद उन्हें सरुसरेश्ट अस्कोर बनाए रखनी के अनुमती होगी कक्षा ग्यारवी और बारवी के बिसेयों का चयन, कला, बिज्ञान और आपका वनीज मतलब कि Arts, Commerce and Science इस्ट्रीम तक सिमित नहीं रहेगा बलकि इसमें लचिनापन लाया जाएगा और छातर छात्राओं को अपनी पसंद का विसेय चुनने की आजादी मिलेगी नए पाटिकरम के अनुसार स्कूल, बोर्ड, उचित समय से मांग के अनुसार परिक्षा की पेसकस करने की छमता विक्सित करेंगे फिर बोला गया है कि कक्षा में पढ़ाई के दोरान पाटि पुस्तकों को कवर करने की मौजुदा पर्था से बचा जाएगा और NCF में कहा गया है कि यहाँ सुनिश्चित करने के लिए कि छात्रों को अच्छा प्रदर्सन करने के लिए परियाप्त समय भी दिया जाएगा ठेक है और अपोरिटिज भी दिये जाएगे आउसर मिलेंगे बोड परिक्षा हैं साल में कम से कम दो बार आयजित की जानी है इसके बाद छात्र या छात्रा उन पिसरी की बोड परिक्षा में सामिल हो सकेंगे इस परिकरिया को एक व्यापा टेस्ट बेंक के माइदियम से संभव बनाया जा सकता है फिलाल तो इसमें अभी काम होना बाकी है इसका उप्योग उप्योग सौप्ट्वेर के जरिय किया जाएगा अब देखे जो भी चीज़े आएंगी हम आपको इसी तरह से पेस करते जाएंगे यहां पर और कुछ चीज़े जीसे कि कक्षा 9 और 10 के बारे में बताया गया है कि कक्षा 9 और 10 के छात्रों को 3 भासाएं पढ़नी होंगी पहले 2 भासाएं पढ़ने थी अब 3 भासाओं का एदियन करना होगा जिसमें से 2 को भारतिय भासा होगा और एक आपका original language होगा तो इस तरह से अब आपका framework होगा पढ़ाई की नजरिया बतलेगा ठीक है क्योंकि समय बतल रहा है तो सब कुछ बतलना चाहिए एंड इसी तरह से जब भी कोई update आएगा education से related हम आपको अपडेट करता जाएंगे तो हमरे साथ जुड़े रही है बने रही है मिलते हैं एक लिडियो में तब तक के लवाए thank you, नमस्कार